मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा पूले जीवन में हो जाए शिवबाबा मुरली में समझाए पूले जीवन में हो जाए शिवबाबा ओम शांती आज की तारिक है तीन नो दोजार चोवीस के बाबा की सकार महावाक्य मीठे बच्चे तुमें किसी भी पतीत देधारियों से प्यार नहीं रखना है क्योंकि तुम पाबन दुनिया में जा रहे हो एक बाब से प्यार करना है बाबा ने प्रेशन पूछा तुम बच्चों को किस चीज से तंग नहीं होना है और क्यूँ बाबा ने उत्तर दिया, तुम्हें अपने इस पुराने शरीर से जरा भी तंग नहीं होना है, क्योंकि यह शरीर बहुत बहुत वेलियूल है, आत्मा इस शरीर में बैठ बाप को याद करके बहुत बड़ी लाटिरी ले रही है, बाप की याद में रहेंगे तो खुराक मिलती रहेगी ओम शान्ती मीठे मीठे रोहानी बच्चे अब दूर देश के रहने वाले फिर दूर देश के पेसंजर हो हम आतमाई हैं और अभी बहुत दूर देश जाने का पुरशात कर रहे हैं यह सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो कि हम आतमाई दूर देश की रहने वाली हैं और दूर देश में रहने वाले बाप को भी बुलाते हैं कि आकर के हम को भी वहां दूर देश में ले जाओ अब दूर देश का रहने वाला बाप तुम बच्चों को वहां ले जाते हैं तुम रूहानी पसंजर हो क्योंकि इस शरीर के साथ होना रूह ही ट्रेवलिंग करेगी शरीर तो यहां ही छोड़ देगी बाकी रूह ही ट्रेवलिंग यानि की यत्रा करेगी रूह कहा जाएगी अपने रुहानी दुनिया में यह है जिसमानी दुनिया वै है रुहानी दुनिया बच्चों को बाप ने समझाया है अब घर बापिस जाना है जहां से पार्ट बजाने यहां आए हैं यह बहुत बड़ा मांडवा अत्वा स्टेज है स्टेज पर एक्ट करके पार्ट बजाकर फिर सबको बापिस जाना है नाटक जब पूरा होगा तब तो जाएंगे ना अभी तुम यहां बैठे हो तुम्हारा बुद्धी योग घर और राजधानी में है यह तो पक्का पक्का याद कर लो क्योंकि यह तो गाइन है अन्तमति सोगति अभी यहां तुम पढ़ रहे हो जानते हो भगवान शिव बा पुर्शोत्म संग्यम योग के कभी पढ़ाएंगे नहीं सारे पांच या वर्ष में निराकार भगवान बाप एक ही बार आकर पढ़ाते हैं यह तो तुमको पक्का निश्चा है पढ़ाई भी कितनी सहज है अब घर जाना है उस घर से तो सारी दुनिया का पैयार है मुक् पुर्शों की बुद्धी इस समय कैसी है और तुम्हारी बुद्धी अभी कैसी बनी है कितना फरक है तुम्हारी है स्वच्छ बुद्धी नंबर वार पुर्शाथ अंसार सारे बिशप के आदी मद्यांत का नालज तुमको अच्छी तरह है तुम्हारे दिल में यह है कि ह हमको अब पुर्शाद कर नर से नरायन जरूर बनना है। यहां से तो पहले अपने घर में जाएंगे ना, तो खुशी से जाना है। जैसे सत्युक में देपताईं, खुशी से एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, वैसे इस पुराने शरीर को भी खुशी से छोड़ना है, इन से तंग नहीं होना है, क्योंकि यह बहुत वैलिवल शरीर है, इस शरीर दवारा ही आत्मा को बाप से लाटरी मिलती है, हम जब तक पुवित्तर नहीं बने हैं, तो घर जा नहीं सकेंगे, बाप को याद करते रहेंगे, तब ही उस योगवल से पापों का बुजा उत्रेगा, नहीं तो बहुत सजा खानी पड़ेगी, पुवित्तर तो जरूर बनना है, लोकिक संबंद में भी बच्चे कोई गंदा पतीद काम करते हैं, तो बाप गुसे में आकर लाठी से भी मार देते हैं, क्योंकि बेकाइदे पतीद बनते हैं, किसके साथ भी वेकाइदे प्यार रखते हैं, तो भी माबाप को अच्छा नहीं लगता है, या बेहद का बाप फिर कहते हैं, तुम बच्चों को यहां तो रहना नहीं है, अभी तुमको जाना है नई दुनिया में, बहाँ विकारी पतीद कोई होता नहीं, एक ही पतीद पावन बाप, आकर ऐसा पावन तुमको बनाते हैं, बाप खुद कहते हैं, हमारा जर्म दिब्या और अलोकिक है, और कोई भी आत्मा मेरे समान शरीर में प्रवेश नहीं कर सकती, भल धर्म सापक जो आते हैं, उनकी आत्मा भी प्रवेश करती है, प्रेंतु वह बात ही अलग है, हम तो आते ही हैं, सब को बापिस ले जाने के लिए, वह तो उपर से उतरते हैं, नीचे अपना पाठ बजाने, हम तो सब को ले जाते हैं, फिर बतलाते हैं कि तुम कैसे पहले पहले नई दुनिया में उतरेंगे, उस नई दुनिया सत्युग में बगला कोई भी होता नहीं, बात तो आते ही हैं बगलों के बीच, सत्युग में तुमको यह रतन नहीं मिलेंगे, यहां तुम यह ज्यान रतन चुग कर हंस बनते हो, बगले से तुम हंस कैसे बनते हो, यह बाब बैट समझाते हैं, अभी तुमको हंस बनाते हैं, देवताओं को हंस असूरों को बगला कहेंगे, अभी तुम किचडा छुडाए मोती चुगाते हो तुमको ही पदमा पदम भग्यशाली कहते हैं तुमारे पैर में छापपा लगता है पदमों का शिप बाबा को तो पाम है नहीं जो पदम हो सके वे तो तुमको पदमा पदम भग्यशाली बनाते हैं बाब कहते हैं मैं तुमको विशव का मालिक बनाने आया हूँ यह सब बातें अच्छी रिती समझने की हैं मनुश्य यह तो समझते हैं ना स्वर्ग था परन्तु कब था फिर कैसे होगा वे पता नहीं है तुम बच्चे अभी रोशनी में आये हो वे सब हैं अंध्यारे में यह लक्षमी नरायन विशव के मालिक कब कैसे बने यह पता ही नहीं है पांच यह वर्ष की बात है बाब बैट कर समझाते हैं जैसे तुम आते हो पाट बजाने वैसे मैं भी आता हूँ तुम निमंत्रन देखकर बुलाते हो हे बाबा हम पतीतों को आकर पावन बनाओ और किसको भी ऐसे कभी नहीं कहेंगे अपने धर्म सापको भी ऐसे नहीं कहेंगे कि आकर सब को पावन बनाओ कराइश्ट अत्वा बद्द को थोड़ी पतीत पावन कहेंगे गुरू वह जो सदगती करे वह तो आते हैं उनके पचाड़ी सबको नीचे उतरना है यहां से बापी जाने का रास्ता बतलाने वाला सरब का सदगती करने वाला अकाल मूरत एक ही बाप है बास्तम में सत्गुरु अक्षर ही राइट है तुम सबसे राइट अक्षर फिर भी सिख लोग बोलते हैं बड़ी बड़ी आवाद से कहते हैं सत्गुरु अकाल बड़ी जोर से धुन लगाते हैं सत्गुरु अकाल मूरत कहते हैं, मूरत ही नहीं हो तो, वे फिर सत्गुरु कैसे बनेंगे, सद्गति कैसे देंगे, वे सत्गुरु समी आकर अपना प्रिच्चे देते हैं, मैं तुम्हारे मिसल जनम नहीं लेता हूँ, और तो सब श्री धारी बैट सुनाते हैं, तुमको अ परश्रिरी फ्रुहानी बाप बैट समझाते हैं, रात दिन का फरक है, इस समय मनुश्य जो कुछ करते हैं, वह रौंग ही करते हैं, क्योंकि रावन की मतपर है ना, हर एक में पांच विकार हैं, अभी रावन राजय है, ये बाते डेटेल में बाप बैट समझाते हैं, नहीं तो सारे दुनिया के चक्कर का मालूम कैसे पड़े, ये चक्कर कैसे फिरता है, मालूम पड़ना चाहिए न, ये भी तुम नहीं कहते हो कि बाबा समझाओ, आप पे ही बाप समझाते ही रहते हैं, तुमको एक भी प्रिशन पूछने का नहीं रहता, भगवान तो बाप है, बा आप पे ही बठाते हैं, नोकरी पर लगाते हैं, फिर उनको कहते हैं, साथ वर्ष वाद ये सब छोड़, भगवान का भजन करना, बैज शास्तर आदी पढ़ना, पूजा करना, तुम आदा कलब पुजारी बने, फिर आदा कलब के लिए पुजय बनते हो, पुवित्तर कैस बनो, उसके लिए कितना सह समझाया जाता है, फिर भक्ती बिलकुत छूट जाती है, वे सब भक्ती कर रहे हैं, तुम ग्यान ले रहे हो, वे रात में हैं, तुम दिन में जाते हो, अर्थात सवर्ग में, गीता में लिखा हुआ है, मन मना भाव, ये अक्षर तो मशूर है, गीता पढ़ने वाले समझ सकते हैं, बहुत सहज लिखा हुआ है, सारी आयू गीता पढ़ते आई हैं, कुछ भी नहीं समझ से, अब वहीं गीता का भगवान बैठ से लगते हैं, तो पती से पावन बन जाते हैं, अभी हम बढ़क्वान से गीता सुनते हैं, फिर ओरों को पावन बनते हैं बाब के महवाक्य हैना यह है बड़ी सहज राज योग मुनुशे कितने अंद शर्दा में डूबे हुए हैं तुम्हारी तो बात ही नहीं सुनते हैं ड्रामा अनुसार उनों की भी जब तकदीर खुले तब ही आ सकें तुम्हारे पास तुम्हारी जैसी देपता धरम बहुत सुख देने वाला है तुम भी समझते हो बाब ठीक कहते हैं शास्तरों में तो वहां भी कंस रावन आदी बैठ दिखाए हैं वहां के सुख का तो कोई को पता ही नहीं है फल देपताओं को पोजते हैं प्रंतु बुद्धी में कुछ नहीं बैठ था अ ऐसे कभी सुना कि बाब बच्चे को कहे कि तुम मुझे याद करो लोकिक बाप कभी ऐसे याद कराने का पुरशाद कराते हैं क्या या बेहत का बाप बैठ समझाते हैं तुम सारे विशब के आदी मद्यांत को जानकर चकरवती राजा बन जाएंगे पहले तुम जाएंगे घर फिर आना है पाडधारी बनकर अभी किसको भी पता नहीं पढ़ेगा कि यह नई आत्मा है या पुरानी आत्मा है नई आत्मा का नामा चार जरूर होता है अभी भी देखो कोई कोई का कितना नामा चार होता है मुनुष्य धेर आ जाते हैं बैठे बैठे अनायास ही आ जाते हैं तो वह प्रभाव पड़ता है बाबा भी इसमें अनायास ही आते हैं तो वह प्रभाव पड़ता है वह भी नहीं आतमा आती है तो पुराणों पर प्रभाव होता है टाल टालियां निकलती जाती है तो उनकी महमा होती है किसको पता नहीं रहता है कि इनका नामचार क्यों है नहीं आत्मा होने से उनमें कशिश होती है अभी तो देखो कितने धेर जूटे भगवान बन गए है इसलिए गाइन है सचकी बेड़ी हिलती डूलती है लेकिन डूबती नहीं है तुफान बहुत आते हैं क्योंकि भगवान खविया है ना बच्चे भी हिलते हैं नाम को तुफान बहुत लगते हैं और सा संगों में तो धेर जाते हैं परन्तु वहां कभी तुफान आदी की बात नहीं आती यहां अवलाओं पर कितने अत्याचार होते हैं परन्तु फिर भी स्थापना तो हो नहीं है बाब बैड समझाते हैं हे आत्माएं तुम कितना जंगली कांटे बन पड़े हो दूसरों को कांटा लगाते हो तो तुमको भी कांटा लगता है रेस्पॉंड तो हर बात का मिलता है वहां दुक्की छीची बातें कोई होती नहीं इसलिए उनको कहा ही जाता है स्वरग मनुश्य स्वरग और नर्ग कहते हैं परन्तु समझते नहीं हैं कहते हैं पलाना स्वरग गया यह कहना भी बास्त यह फिर कहते हैं सुवरग में गया। अभी तुम जानते हो ये मुक्ति दाम आतमाऊ का घर है। जैसे यहां घर होते हैं भक्ती मार्ग में जो बहुत धनवान होते हैं तो कितने उंचे मंदिर बनाते हैं। शीव का मंदिर देखो कैसे बनाया हुआ है, लक्षमी रहायन का भी मंदिर बनाते हैं, तो सच्चे जेवर आदे कितने होते हैं, बहुत धन रहता है, अभी तो जूट हो गया है, तुम भी आगे कितने सच्चे जेवर पहनते थे, अभी तो गवर्मेंट के डर से सच्चा छि पूट पहनते रहते हैं, वहां तो है सची सच, जूठा कुछ भी होता नहीं, यहां सच्चा होते भी चिपा कर रख देते हैं, दिन प्रती दिन सोनना महिंगा होता रहता है, वहां तो है ही स्वर्ग, तुमको सब कुछ नया मिलेगा, नहीं दुनिया में सब कुछ नया, अथ अभी तो देखो हर एक चीज कितनी मेंगी हो गई है अभी तुम बच्चों को मूल बतन से लेकर सब राज समझाया है मूल बतन का राज बाप विगर कौन समझाएंगे तुमको फिर टीचर बनना है गरस विवार में भी बल रहो कमल फुल समान वित्तर रहो औरों को भी आप स सकते हैं यहां रहने वालों से भी वे उच पत पा सकते हैं नंबर वार तो है ही बाहर में रहते हुए भी बिजे माला में पिरो सकते हैं हफते का कोर्स ले फिर भल विलायत में जाए वो कहां भी जाए सारी दुनिया को भी मेसेज मिलना है बाप आए हैं सर्फ कहते हैं मा मे कम याद करो भे बाप ही लिबरेटर है गाइड है वहां तुम जाएंगे तो अखवार में भी बहुत नाम हो जाएगा दूसरों को भी यह बहुत सहज बात लगेगी आत्मा और शरीर दो चीज है आत्मा में ही मन बुद्धी है शरीर तो जड़ है पाड़धारी आत्मा बनती है खूबी वाली चीज आत्मा है तो अब बाप को याद करना है यहां रहने वाले इतना याद नहीं करते हैं जितना बाहर वाले करते हैं जो बहुत याद करते हैं और आप समान बनाते रहते हैं कांटों को फूर बनाते रहते हैं वह उंच पद पाते हैं तुम समझते हो प इन पर जीत पाने से तुम जगजित बन जाएंगे पनंतु लिखत से कोई समझते थोड़ी हैं अभी बाप ने समझाया है अच्छा मीठे मीठे सिकलादे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड बोनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी बाप दादा को शर्धा भरी प्रेम भरी नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा इस मीठी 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 मुरली के लिए दारना के लिए मुखे सार नमबर एक सदा ग्यान रतन चुगने वाला हंस बनना ह मुती ही चुगने हैं किच्रा छोड़ देना है हर कदम में पदमों की कमाई जमा कर पदमा पदम भग्याशाली बनना है नमबर दो ऊचपद पाने के लिए टीचर बनकर बोतों की सेवा करनी है कमल फूल समान पवित्तर है आप समान बनाना है कांटों को फूल बनाना है वर्दान सत गुरू परमपिता प्रमात्मा जी का तेरे मेरे की हलचल को समापत कर रहम की भावना इमर्ज करने वाले मर्सी फूल भव समय प्रती समय कितनी आतमय दुक की लहर में आती है पर करती की थोड़ी भी हलचल होती है आप दाय आती हैं तो अनेक आतमय तरपती हैं मर्सी रहम मांगती है तो ऐसी आतमाओं की फुकार सुन रहम की भावना इमर्ज करो पुज्य सबरूप मरसी फुल का धारन करो, स्वेम को स्वबबन बना लो, तो यह दुख की दुनिया संपन हो जाए, अभी परिवर्तन के शुब भावना की लहर तिवर गती से है लाओ, तो तेरे मेरे की हल्चा समापत हो जाएगी, स्लोगन व्यर्त संकलपों की हतोडी से समस्या के पत्थर को तोड़ने की बजाए हाई जांप दे, समस्या रूपी पहाड को पार करने वाले बनो, ओम शान्ति